शनिवार को श्री शनि शक्तिपीठ की ओर से पत्रकार परिषद का आयोजन किया गया। इस दौरान मध्य भारत की पहली सूर्य घड़ी के लोकार्पण के बारे में जानकारी साझा की गई। इस संदर्भ में बताते हुए शनि शक्तिपीठ के निदेशक आचार्य भूपेश गाडगे ने बताया कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की महिला समिति की 21 सदस्यों की ओर से इस अवसर पर श्री सूक्त का पाठ किया जाएगा।
श्री यंत्र को त्रिपुरा शक्ति का प्रतीक माना जाता है। श्री यंत्र को भगवती त्रिपुरा शक्ति के यंत्र में सबसे प्रभावशाली यंत्र माना जाता है। यह भारत में इतने बड़े आकार का इकलौता श्री यंत्र है और चार फुट ऊंचा है, चार फुट चौड़ा और चार फुट लंबा है। इस श्रीयंत्र की स्थापना और समर्पण रविवार 28 नवंबर 2021 को nagpur से 35 किलोमीटर की दूरी पर श्री चौकी कान्होली बारा में किए जाने की जानकारी आयोजित पत्र परिषद में दी गई। इस दौरान श्री शनि शक्तिपीठ के निदेशक आचार्य भूपेश गाडगे ने बताया कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की महिला समिति की 21 सदस्य इस अवसर पर श्री सूक्त का पाठ करेगी। इसके बाद महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले, विधायक विकास ठाकरे, विधायक गिरीश व्यास, रमेश चंद्र बंग मुख्य अतिथि के रूप में मौजूद रहेंगे।
आर्यभट्ट ॲस्ट्रॉनॉमी पार्कचे संस्थापक उद्या दिनांक अठ्ठावीस नोव्हेंबर दोन हजार एकवीसला दहा वाजता या सूर्यघडीचं उद्घाटन लोकार्पण महामंडलेश्वरजी आणि नाना पटोले सर यांच्या हस्ते इथे होणार आहे. आमचा उद्देश सूर्यघडीचा आहे की ॲस्ट्रॉनॉमी जे ॲन्संट ॲस्ट्रॉनॉमी आहे ते लोकांपुढे यावी. सर्वात महत्त्वाचं आमचे एवढे ॲक्युरेट कॅल्क्युलेशन असूनसुद्धा ते जगापुढे आलेलेच नाहीत. म्हणजे भारतातच नव्हे तर जगापर्यंत हे पुढे यावेत या उद्देशाने आम्ही या सूर्यघडीचं पहिलं लोकार्पण, यानंतर आम्ही अशाच प्रकारच्या पाच ऑब्झर्वेटरी, त्यामध्ये नक्षत्र, तिथी, करण अशा प्रकारच्या ऑब्झर्वेटरीज बनवणार आहे.
बता दें कि श्री क्षेत्र चौकी एक प्रसिद्ध जगह है। पौराणिक कथाओं के अनुसार इस स्थान पर पांडव काल के दौरान विदर्भ के एकमात्र गुरु बृहस्पति का प्रसिद्ध मंदिर है। इसके अलावा इस क्षेत्र को चक्रवर्ती के नाम से भी जाना जाता है। आचार्य भूपेश गाडगे ने लोगों को यहाँ आने की अपील भी इस दरमियान की। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ दिशा हटवार, BCN news nagpur।